आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार फ्रेंड्स, आइए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है आपका? क्वेश्चन कह रहा है the following question carries four statements each of which have been jumbled. You have to unjumble this part and answer the question that follows. तो ये आपका क्वेश्चन है। एक सेंटेंस है, उसमें चार पार्ट हैं जो जंबल अप हुए हुए हैं। हमें उन्हें अनजंबल करके आपका मीनिंगफुल सेंटेंस इससे तैयार करना है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये आपके पास चार सेंटेंसेस हैं, इसमें से वो क्या पूछ रहा है किसके बारे में। तो क्वेश्चन है आपका, what should be the correct sequence of the statement 1। तो statement 1 की हो रही है बात, तो statement 1 एक बार पढ़ लेते हैं। A force within a field moulds a young naive person into the word mentor is usually applied to the one who. दोस्तों, इसे पढ़ के हमें एक चीज तो आई समझ कि हमारा सी पॉइंट से सी से स्टार्ट होगा हमारा। तो पहला आपका क्या आया, सी, ठीक है। तो इसको मैं यहां से लिखना स्टार्ट कर देता हूं। The word, the word mentor, the word mentor is usually, the word mentor is usually. अब, अब बात हो रही है, अब इसे आगे हमें ये पता करना पड़ेगा अगला कौन सा आएगा। तो the word mentor is usually, अब इसमें आप पढ़ेंगे आप force within a field mould a person naive into, तो आपको यहां से पता चलेगा कि आपका अगला पॉइंट आएगा डी। तो अगला पॉइंट क्या आया, सी के बाद आया आपका डी। तो अब मैं इसे आगे लिखता हूं, usually applied, usually applied to the one, to the one who C D. उसके बाद अगर हम यहीं से ऑप्शन चेक कर लें तो सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन है जो आगे को फॉलो कर रहा है, सी डी बी ए। तो इस वाले सेंटेंस को पूरा लिख के हम इसे आगे चेक कर लेते हैं क्या हमारा सेंटेंस मीनिंगफुल बन पाएगा या नहीं। तो अब आएगा आपका B, moulds, moulds a, moulds a young naive, moulds a young naive person, person into, person into a force, within a field, force within a field. तो यहाँ से हम, हमने पूरा सेंटेंस पढ़ा। आपका सही सेंटेंस क्या है? The word mentor is usually applied to the one who moulds a young naive person into a force within the field. तो so friends, option number 1 will be your correct answer for this question. Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।